जनता पार्टी को, rss वालों को ब्राह्मण समाज के खिलाफ इस प्रकार की अनर्गल बयानबाजी करके ये क्या सोचते हैं कि ये सत्ता के भागीदार बने रहेंगे? कि हम अहिंसा के पुजारी तो हम परशुराम के वंशज भी हैं। मैं चेतावनी देता हूं, रिक्वेस्ट के साथ साथ मैं चेतावनी भी देता हूं mohan bhagwat जी को, rss वालों को, बेशक ये सत्ता के लोग हैं, कि या तो ब्राह्मण समाज से माफी मांगे, वरना हम परशुराम के वंशज भी हैं, हम फरसा निकालना भी जानते हैं। हमने असुरों को 22 बार इस धरती से विलुप्त कर दिया, हम उसके वंशज हैं, हमको हल्के में लेने की कोशिश ना करें। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हम सब हैं भाई भाई, इनके मंसूबे को कामयाब नहीं होने देंगे। और मैं फिर चेतावनी देता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि rss प्रमुख mohan bhagwat जी एक प्रभुत्व व्यक्तित्व का परिचय देते हुए ब्राह्मण समाज से ही नहीं बल्कि सर्व समाज से माफी मांगे, जिस प्रकार की उन्होंने ब्राह्मण समाज के लिए बात कही है, और माफी मांग करके और जो मुद्दे की बात है, अपनी सरकार की जो खामियों की बात है, उस पर वार्तालाप करें, उन पर बात कर-, करें। हम तो उनको महान व्यक्तित्व जब माने।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bhartiya Bulletin और मैं हूं आपके साथ संजय कुमार। rss प्रमुख mohan bhagwat जी ने जो बयान दिया है ब्राह्मण समाज के ऊपर, जो आरोप लगाए हैं, उन पर हमारी बात होगी आज congress के वरिष्ठ नेता Jagjit sharma जी से। mohan bhagwat जी ने ऐसा क्या कह दिया कि पूरा ब्राह्मण समाज तिलमिला उठा है? आइए बात करते हैं Jagjit sharma जी से। सर, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
जी धन्यवाद। ऐसा है संजय जी, rss प्रमुख mohan bhagwat एक बहुत बड़े संगठन के प्रमुख हैं और उनसे ऐसी अपेक्षा नहीं की जा सकती जिस प्रकार का उन्होंने बयान दिया है। बहुत ही अनर्गल बयान है, बहुत ही बचपना, और, अ, मैं तो ये कहूँगा कि इतिहास को तोड़ मरोड़ने वाला बयान है। हालांकि अपेक्षा ये भी की जा सकती है rss और भाजपा के लोगों से कि ये लोग तोड़ने की बात करते हैं, जोड़ने की बात तो कभी इन्होंने की नहीं। यही परिणाम है कि तोड़ करके ये लोग सत्ता में बैठे हैं। इन्होंने, mohan bhagwat जी ने जो कहा है कि इंसान को भगवान ने बनाया है और जातियां जो है ब्राह्मणों ने बनाई है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ब्राह्मणों ने हमेशा से समाज को, समाज के हर वर्ग को एक नई दिशा देने का काम किया है। ब्राह्मणों ने कहा है कि असत्य को छोड़िए, सत्य की राह पे चलिए, अज्ञानता को छोड़िए, ज्ञान की राह पे चलिए। ब्राह्मणों ने हमेशा से इतिहास गवाह इस बात का, उन्होंने समाज को एक, एक स्टैंड दिया है, एक मानवता का परिचय दिया है, मानवता का इतिहास जो है वो दोहरा दोहराया है कि हमेशा मानवता के पुजारी बनिए, अहिंसा के पुजारी बनिए, हिंसा को त्यागिए। लेकिन जो mohan bhagwat जी ने कहा है कि इन्होंने जातियों में बांटा है समाज को, ये बिल्कुल गलत बात है। ब्राह्मण तो हमेशा देखिए पूरे विश्व के लिए मंगल कामना करता है। ब्राह्मण समाज सबको जोड़ करके चलता है, ब्राह्मण समाज सबकी उत्थान और उन्नति की कामना करता है। लेकिन mohan bhagwat जी ने जो बयान दिया है, इससे ब्राह्मण समाज बहुत आहत है और ब्राह्मण समाज ने कोई चूड़ी नहीं पहनी हुई है। mohan bhagwat जी ये सोच रहे हो कि हम सत्ता में हैं, हम बहुत बड़े संगठन के मुखिया हैं, इस भ्रम को वो अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दें और हम किसी प्रकार के हिंसावादी प्रवृत्ति के नहीं है। मैं आग्रह करूंगा, विनम्र आग्रह करूंगा mohan bhagwat जी से कि वो अपने शब्दों को वापस लें और ब्राह्मण समाज से ही नहीं बल्कि अपितु सर्व समाज से, हिंदुस्तान के सर्व समाज से वो माफी मांगे, क्योंकि ब्राह्मण समाज सर्व समाज में एक अग्रणी समाज है, नई दिशा देने वाला समाज है। न केवल ब्राह्मण समाज आहत हुआ है, उनके बयानों से और जो वर्ग हैं वो भी आहत हुए हैं, क्योंकि ब्राह्मण, गौ और ईश्वर हमेशा पूजने बताए गए हुए हैं हमारे ग्रंथों के द्वारा। तो mohan bhagwat जी को चाहिए कि वो अपने शब्दों को वापस लेकर के और ब्राह्मण समाज से ही नहीं बल्कि संपूर्ण समाज से क्षमा मांग करके अपने बड़प्पन का परिचय दे।
सर, सवाल ये उठता है, पहले स्वामी प्रसाद मौर्य ने ये बात उठाई, उसके बाद सारे सपा वाले इकट्ठे हो गए। अब इनका पूरा आरोप ब्राह्मणों के ऊपर लगा दिया कि ब्राह्मण समाज ने ही जाति व्यवस्था की है, उन पर ही सारा आरोप है। अभी आप क्या चाहते हो?
नहीं, हम तो ये चाहते हैं कि वो अपने शब्दों को वापस लें और एक, अ, अच्छे व्यक्तित्व का वो परिचय दें, समाज से माफी मांगे, क्योंकि इस प्रकार से ना तोड़ने की जो बात है ये किसी भी देश और दुनिया के लिए कोई अच्छा संदेश नहीं है, जबकि ये सर्वविदित है। इन्होंने इनकी ही rss की शाखा है, राजनीतिक पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, इन्होंने कहीं पर जाट को गैर जाटों से बढ़ा दिया, कहीं पर पटेल गैर पटेल कर दिया, कहीं यादव गैर यादव कर दिया, कहीं मराठी गैर मराठी कर दिया, कहीं पर हिंदू मुस्लिम कर दिया, कहीं पर सिख ईसाई कर दिया। ये लोग बांटने की बात करते हैं, इनसे अपेक्षा यही की जा सकती है। ये बहुत प्रबुद्धजीवी वर्ग में नहीं आते इस प्रकार के लोग, ये लोग समाज के हितकारी लोग नहीं हैं, ये लोग सिर्फ तोड़ करके, समाज को तोड़ करके इनका एक ही मकसद है, एक ही ध्येय है। कारण क्या है कि इनको सत्ता चाहिए। दूसरा, अब आप देखिए, आप इतिहास हम और पीछे जाते हैं, अंग्रेजों के ये जासूस हुआ करते थे rss वाले। बताइए कौन से स्वतंत्र हमारे देश के आज जंगे आज़ादी में कितने rss के लोगों ने जेल काटी, कितने rss के लोगों ने अपने देश के लिए शहादत दी, कितने लोगों ने कुर्बानी दी, किसने क्या आंदोलन किया। इनका इतिहास बताता है कि ये लोग अंग्रेजों के जासूस रहे हैं, ये लोग बहुत बड़े देशद्रोही हैं और देशभक्ति का चोला ओढ़ करके ये लोग सिर्फ सत्ता की मलाई चाटना जानते हैं। देश से, समाज से, किसी भी वर्ग से इनका कोई सरोकार नहीं है। इनके लिए अपने हित ही सर्वोपरि हैं। उसके आप देखिए ना, हमारा महात्मा गांधी का देश है, हमारा अहिंसा का पुजारी के लोग हमारे देश में रहते हैं। हिंसा हमारे देश में दूर दूर तक भी नहीं है, लेकिन इन लोगों ने हिंसा फैला दी। आज ये लोग अंग्रेजों से माफी मांगने वाले वीर सावरकर के पुजारी हैं, महात्मा गांधी की हत्या करने वाले गोडसे के पुजारी हैं। तो इनसे अपेक्षा यही की जा सकती है कि ये लोग समाज को तोड़ने का काम करते हैं और हम जो ब्राह्मण समाज है वो हमेशा जोड़ने का काम करता है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं सर्व समाज को, चाहे वो ब्राह्मण समाज हो, चाहे वो क्षत्रिय समाज हो, चाहे वो वैश्य समाज हो, चाहे वो शूद्र समाज हो, ये सब समाज से मैं आग्रह करता हूं कि इस प्रकार की मानसिकता वाले संगठन और लोगों से दूरी बनाए और इन लोगों को इन्हीं की भाषा में सबक सिखाने का काम करें। आज ब्राह्मणों के लिए बोला है, कल को ये लोग वैश्य समाज के लिए बोलेंगे, कभी शूद्र समाज के लिए बोलेंगे, तो तोड़ने की बात कर रहे हैं। देखिए, इतिहास इस बात का गवाह है, जिसका जैसा काम। किसी ने कहा कि मैं लड़ना जानता हूं, उसको क्षत्रिय की परिभाषा दे दी कि आप हमारे देश की सीमाएं, अपने राज्य की सीमाएं सुरक्षित करने के लिए वहां पर खड़े हो जाए, वो क्षत्रिय हो गया। वो किसी बरादरी से नहीं आता है। वैश्य समाज किसी कोई ये बरादरी नहीं है, ये एक वर्ण है, एक वर्ग है जिसपे जो जिस कार्यशाला में कुशल है, जो जिस कार्य प्रणाली को करना अच्छी तरह से जानता है, उसने अपना वो काम ले लिया। और जब वो काम ले लिया तो वो उस हिसाब से वो उस वर्ग में चला गया। जाति नहीं है, ये एक वर्ग है। लेकिन इन लोगों को, rss वालों को, भाजपा वालों को ये नहीं पता कि जाति क्या होती है और वर्ण वर्ग क्या होता है। ये वर्ग है, ना कि ये कोई जाति है। और ये वर्ग अपने अपने कर्म अनुसार, अपने कर्म के अनुसार लोगों ने खुद चिन्हित किए हैं। ब्राह्मण समाज ने कभी किसी से नहीं कहा कि आप जाकर के सफाई कीजिए। ब्राह्मण समाज ने हमेशा, आप देखिए गुरुकुल में ब्राह्मण समाज पढ़ाते आए हैं। ब्राह्मण समाज यज्ञ आहुति में विश्वास रखते हैं। ब्राह्मण समाज ईश्वर की प्रार्थना, ईश्वर की पूजा में भरोसा रखते हैं, ईश्वर की उसमें रखते हैं। दूसरा, ब्राह्मण समाज अपने, अ, उच्चारण में, अपने मंत्रों में, प्रभु की आस्था में हमेशा पूजा पाठ में भरोसा रखते हैं। लेकिन ये लोग इस बात को कह करके हमारे जो समाज है, जो संगठित समाज है, जिसमें सभी वर्ग आते हैं, उनको बांटने के लिए इनके, क्योंकि 2024 का चुनाव आ रहा है, ये इनकी रणनीति का हिस्सा है। लेकिन लोग और हमारे देश के सभी बासिंदे इनकी इस परिभाषा से भली भांति अनभिज्ञ नहीं है बल्कि भिज्ञ हो गए हैं। पहले थे, इन्होंने देशभक्ति का चोला ओढ़ करके, अनर्गल बातें करके, देश रोप करके, पीट करके, देश नहीं बिकने देंगे, देश नहीं झुकने देंगे, नौकरियां देंगे। क्या है आज सब कुछ बेच खाया इन लोगों ने। सिर्फ इसीलिए बेच खाया संजय जी क्योंकि इनको, इनको देश के हित से कोई सरोकार नहीं है। इनको तो सिर्फ सत्ता की मलाई चाटनी, इसीलिए इस प्रकार के ये बयानबाजी कर देते ताकि समाज के लोग, हमारे देश के लोग इसी बात में उलझे रहें कि मेरे लिए बोल दिया, उसके लिए ये बोल दिया, जबकि मुद्दे की बात से ये लोग भटकते हैं। हम करते हैं रोजगारी की बात कि रोजगार दो, ये कहते हैं देखिए हमने अयोध्या में राम मंदिर बनवा दिया, अयोध्या में इन्होंने थोड़ी बनवाया, वो तो माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बना है, जो कि पहले से ही चलता आ रहा था मामला। वो अलग बात है कि इनके सत्ता रहते हुए फैसला अब आया है, वो तो किसी ना किसी में आता ही। हम कहते हैं कि आप महंगाई पर रोक लगाइए, ये कहते हैं देखो पाकिस्तान डर गया, आज चाइना हमारे सीमा के अंदर घुस रहा है, सीमा पर बात नहीं करते। अडानी ने जिनको, जो इनके पाला हुआ व्यापारी है, उसने कितने हजारों करोड़ रुपए, जो एलआईसी एक रुपए का घाटे में नहीं था, आज वो हजारों करोड़ रुपए के घाटे में।
वही, वही, वही सर सवाल वही मैं पूछना चाह रहा था कि अभी तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई हुई है और मुद्दा गरमाया हुआ है अडानी को लेकर, उसमें ऐसे में ये आरोप ब्राह्मणों के ऊपर पूरा ढिगरा फोड़ देना, तो आपको क्या लगता है?
संजय जी, मैं वही आपसे कह रहा हूं, ये सिर्फ देश के जो ज्वलंत मुद्दे हैं उनसे भटकाने के लिए, उनसे दि-, उनको दिशाहीन करने के लिए ये इस प्रकार की बातें रख देते ताकि समाज इन्हीं बातों में उलझा रहे। इनका इस बात से कोई सरोकार नहीं है कि हमें देश हित में क्या करना है। इनको तो यह है कि भाई मुद्दा क्या छोड़ना है, सगुफा क्या छोड़ना है, ताकि लोग उसमें उलझे रहें और इनसे वो बात ना करें जो बात देश हित की है।
क्योंकि सरकार भी उनकी है तो वो चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं, ऐसे में पूरा ढिगरा ब्राह्मणों के ऊपर फोड़ना ये कितना वाजिब है?
ये बिल्कुल वाजिब नहीं है। देखिए, ब्राह्मण समाज ने कोई चूड़ी नहीं पहनी हुई, ब्राह्मण समाज लोगों को ज्ञान देने की बात करता है, तो ये बातें भी ना भूलें कि हम अहिंसा के पुजारी तो हम परशुराम के वंशज भी हैं। मैं चेतावनी देता हूं, रिक्वेस्ट के साथ साथ मैं चेतावनी भी देता हूं mohan bhagwat जी को, rss वालों को, बेशक ये सत्ता के लोग हैं, कि या तो ब्राह्मण समाज से माफी मांगे, वरना हम परशुराम के वंशज भी हैं, हम फरसा निकालना भी जानते हैं। हमने असुरों को 22 बार इस धरती से विलुप्त कर दिया, हम उसके वंशज हैं, हमको हल्के में लेने की कोशिश ना करें। और अकेला ब्राह्मण समाज ही नहीं, पूरा पूरा समाज, सर्व समाज ब्राह्मणों के साथ खड़ा है, क्योंकि ब्राह्मण समाज हमेशा हर किसी को सही दिशा देने का काम करता है। ये इन लोगों ने सगुफा छोड़ दिया, एक तरफ भटका दिए, मुद्दों से भटका दिए, लेकिन ना मुद्दों से भटकने वाले। और रही कहते हैं ना स्वाभिमान से समझौता, अब मतलब अपनी पहचान खोना। हम अपनी पहचान खोने वाले नहीं हैं, हम तो पहचान देने वाले हैं, दिलाने वाले हैं। ना भूलें कि कितने परसेंट ब्राह्मण हैं। आगे चुनाव आ रहे हैं, इस बात का इनको खामियाजा भुगतना पड़ेगा। भारतीय जनता पार्टी को, rss वालों को ब्राह्मण समाज के खिलाफ इस प्रकार की अनर्गल बयानबाजी करके ये क्या सोचते हैं कि ये सत्ता के भागीदार बने रहेंगे? इनको सत्ता की गलियों में भी नहीं झांकने देंगे।
एक सर एक सवाल और पूछूँगा, क्या आपको लगता है ये बयान जो है 2024 के इलेक्शन को ध्यान में रखते दिया गया है?
बिल्कुल 2024 के इलेक्शन को ध्यान में रख के दिया गया है, इसलिए दिया गया है ताकि ये बंटवारा कर सके, ये कुछ वर्गों को अपने लिए सहानुभूति पैदा कर सके, जबकि ऐसा नहीं, इनको ये ज्ञान नहीं है। दरअसल क्या है, ना तो ये घर परिवार वाले लोग, ना ये कोई देशभक्ति वाले लोग, ये लोग एक्चुअली क्या है, आज के अंग्रेज हैं। ये आज के अंग्रेज हैं। अंग्रेज तो चलो बाहरी थे, देश लूट के ले गए। हमने, हमारे क्रांतिकारियों ने, हमारे देशभक्तों ने शहादतें दी, कुर्बानियां दी, लेकिन ये लोग अंग्रेजों की खाल के में बैठे हुए हैं और देशभक्ति का चोला उड़े हुए हैं। ये लोग प्रॉपर व्यापारी लोग हैं, इनके आगे ना पीछे। ये तो सच में ही मोदी जी ने जैसा कहा था, झोला उठा के चल देंगे, ये झोला उठा के चले जाएँगे। आज हमारे बच्चों का भविष्य अंधकार में। आप बताइए, दो पिछले आठ साल, साढ़े आठ साल में जो ढाई सौ रुपए का ड्राइविंग लाइसेंस बनता था, साढ़े पांच हजार रुपए का ड्राइविंग लाइसेंस है। जो सत्तर रुपए का रसोई का रिफाइनरी का जो तेल आता था, रसोई के जिससे हमारी सब्जियाँ बनती हैं, जो पकवान बनते हैं, आज वो तीन सौ रुपए है। जो साठ बासठ रुपए डीजल पेट्रोल होता था, आज सौ के पार है। जो बेरोजगारी दर थी वो बढ़कर के चार गुना पांच गुना हो गई है। जो हमारी गरीबी रेखा में बीस करोड़ लोग थे, आज अस्सी करोड़ बीस लोग गरीबी रेखा में पहुँच गए हैं। जो हमारे देश पर पिछले आठ सालों को अगर निकाल दिया जाए, जब से आजाद हुआ देश, चाहे वो किसी की सत्ता रही हो, उस दौरान से और 2014 तक हमारे देश पर पचपन लाख करोड़ रुपए का कर्ज था। आज सत्तर सालों में और जो 2014 से और अब तक हमारे देश में एक लाख पचपन हजार करोड़ का कर्ज हो गया, जो कि तीन गुना बढ़ गया मात्र आठ साल में। हमारे सेना के साथ खिलवाड़ किया गया। हमारे सेना में जो भर्तियाँ होती थी उनको अग्निवीर का नाम देकर के हमारे युवाओं के भविष्य के साथ, जबकि उनकी नौकरी करने की बात नहीं थी, वो देशभक्ति का जज्बा पाले रखते हैं हमारे देश के नौजवान, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया गया। अग्निवीर योजना ला करके चार साल के लिए नौकरी वो कर दी। हमारे देश की रक्षा के साथ इन्होंने समझौता किया है, क्योंकि ये लोग दूसरों के हाथ में खेलने वाली कठपुतली हैं, अपने दिमाग से चलने वाले लोग नहीं हैं। ये तो मात्र अगर इनसे कह दिया जाए कोई बात कि जी ऐसा नहीं, आप ये करो, इनके खिलाफ कोई बात कह दी जाए, इनकी किसी योजना का विरोध किया जाए तो हम हिंदू नहीं है, हम पाकिस्तानी हैं, मुसलमान से हिंदू डरा हुआ है, हिंदू खतरे में है। सत्तर सालों से हिंदू खतरे में नहीं था, 2014 से के बाद हिंदू खतरे में आ गया है। आप एक बात बताइए मुझे कि राष्ट्रपति हिंदू, प्रधानमंत्री हिंदू, रक्षा मंत्री हिंदू, आपके गृह मंत्री हिंदू, मुख्यमंत्री हिंदू, गवर्नर हिंदू, फिर भी हिंदू खतरे में।
हिंदू खतरे में।
ये लोग सिर्फ जो है ना पेट से ऊपर सोचने नहीं देते। और हमारे आज भी कुछ ऐसे साथी हैं जो इनके अंधभक्त बने हुए हैं कि नहीं मुसलमान खतरे में नहीं है, हिंदू खतरे में, मुसलमान हमें खा जाएंगे, लूट जाएंगे अगर मोदी नहीं रहा तो। अरे भाइयों, हमारा तो वो देश है जहां हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इनसे हमारे देश की पहचान होती है पूरी दुनिया में। बहुत ही सौहार्दपूर्ण वातावरण का हमारा देश है। इन्होंने तोड़ने की भरसक कोशिश करी और मैं तो कहता हूं कि कुछ हिस्सों में ये कामयाब भी रहे, लेकिन अब इनकी करतूत, इनके कार्यकलापों को हमारे देश की जनता भलीभांति जान चुकी है और आने वाले 2024 में ये झोला उठाकर चले जाएंगे। इनके हर चाल को जनता समझती है। एक और बात बता दूं मैं आपको, आप एक बात बताइए, 2016 में चुनावों से वक्त पहले पुलवामा में अटैक हुआ, हमारे सैनिक शहीद हो गए, आज तक जांच क्यों नहीं हुई? कहां से आया वह 200 किलो आरडीएक्स? और सेना ने डिमांड की थी, सेना ने डिमांड की थी हमको एयरलिफ्ट किया जाए, क्यों नहीं एयरलिफ्ट किया गया? क्यों हमारी सेना के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया गया? आज क्या हालत है उन हमारे शहीद सैनिकों के बच्चों की और परिवार की? कितना सरकार ने एड दी है उनको, जरा बताइए, एक बार कहे तो सही, एक बार जांच तो कराए कि पुलवामा में यह अटैक कैसे हुआ, आरडीएक्स कहां से आया, कौन बताए, कौन करे जांच? ये लोग सिर्फ भावनाओं के साथ खेलते हैं। एयर स्ट्राइक करी हमने, ढिंडोरा पीट दिया, सेना के नाम पे वोट मांगे। एयर, ये तो सेना का काम है। सेना हमारे देश की संप्रता और प्रभुत्ता और हमारी एकता और अखंडता के लिए हमेशा अपने प्राणों को न्यौछावर करती आई है। और पहले भी हमारे देश में की सेना ने पहले भी एयर स्ट्राइक की थी, पहले भी सर्जिकल स्ट्राइक की थी, पहले भी होती रही है, तो सेना का एक हिस्सा है। लेकिन सेना के नाम पर वोट मांगना, इसका मतलब अपने पल्ले इनके कुछ नहीं है। अब भी ये पीओके पर एक चाल खेल रहे हैं कि हम पीओके पे कब्जा करेंगे, और पीओके पे ये जो है पाकिस्तान से मिलकर के, पाकिस्तान से मिली हुई है सरकार, ये पाकिस्तान से मिलकर के पीओके के कोई एक एकड़ दो एकड़ जमीन पर कब्जा करके पाकिस्तान को पैसे दे करके उस पर कब्जा करके और कह देंगे पीओके पे कब्जा कर दिया और सहानुभूति बटोरने की कोशिश करेंगे। लेकिन देश इस बात को भली भांति जान चुका है और जिस प्रकार से बयानबाजी करते हैं, समाज को तोड़ने की बात करते हैं, देश को तोड़ने की बात करते हैं, ना देश टूटने वाला ना हमारा समाज टूटने वाला। हमारा समाज एक है, ब्राह्मण एक है, वैश्य एक है, क्षत्रिय एक है, शूद्र एक है, हम सब मिलकर के रहेंगे। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हम सब हैं भाई भाई, इनके मंसूबे को कामयाब नहीं होने देंगे। और मैं फिर चेतावनी देता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि rss प्रमुख mohan bhagwat जी एक प्रभुत्व व्यक्तित्व का परिचय देते हुए ब्राह्मण समाज से ही नहीं बल्कि सर्व समाज से माफी मांगे, जिस प्रकार की उन्होंने ब्राह्मण समाज के लिए बात कही है, और माफी मांग करके और जो मुद्दे की बात है, अपनी सरकार की जो खामियों की बात है, उस पर वार्तालाप करें, उन पर बात कर-, करें। हम तो उनको महान व्यक्तित्व जब मानेंगे। धन्यवाद।